Hello student, welcome to this video. इस video में देखने वाले हैं class 7 के स्टूडेंट के लिए अर्धवार्षिक परीक्षा का पेपर, जो कि आपका हिंदी विषय का। जैसा कि आपको पता है कि आपके 20 तारीख से पेपर शुरू होने वाले हैं, तो 20 तारीख को सबसे पहले आपका hindi ka paper है। तो hindi ka paper मैं लेकर आई हूँ आपके लिए। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले आपको क्या करना है, यह जो जानकारी फिल करनी है। तो पहले आपको लिखना है विद्यार्थी का नाम, यानी कि आपको अपना नाम लिखना है। इसके बाद आप पिताजी का नाम लिखेंगे, यहाँ पे आपको कक्षा लिखनी है। इसके बाद आप विद्यालय यानी कि शाला का नाम लिखेंगे। तो यह सब आपको लिखना है सबसे पहले। इसके बाद आप पेपर सॉल्व करेंगे। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले आपके जो पेपर में है बहुविकल्पीय प्रश्न देखेंगे हम। तो देखिए पहले प्रश्न में आपका जो है एक पोस्टर दिया गया है आपको, इसके बाद आपको प्रश्न दिए गए हैं, उनके आंसर देना है। तो पहला आपका जो प्रश्न है वो है, दी गई निर्दिष्ट सूचनाएं किससे संबंधित हैं। तो जो आपको वो पोस्टर दिया गया है वो किससे संबंधित है, तो वह है आपका सड़कों पर होने वाली दुर्घटनाओं से। तो आपका सी ऑप्शन सही है, सड़कों पर होने वाली दुर्घटनाओं से। नेक्स्ट है आपका यातायात नियमों का पालन क्यों करना चाहिए। तो यातायात नियमों का पालन क्यों करना चाहिए, तो ये ऑप्शन है आपका पुलिस से बचने के लिए, नेक्स्ट है जुर्माना से बचने के लिए, नेक्स्ट है परेशानी से बचने के लिए, और नेक्स्ट है आपका दुर्घटनाओं से बचने के लिए। तो डी आपका ऑप्शन बिल्कुल सही है, दुर्घटनाओं से बचने के लिए। तो आपको इस प्रकार से उत्तर लिखने हैं, ऐसा नहीं कि आप टिक लगा दीजिए और लिखेंगे नहीं, लिखना ज़रूरी है। जैसे कि मैंने लिखा हुआ है ऐसे ही आपको लिखना है। नेक्स्ट है आपका सड़क सुरक्षा सप्ताह के लिए निर्देश किसने जारी किए। तो सड़क सुरक्षा सप्ताह के लिए निर्देश परिवहन विभाग ने जारी किए। बी ऑप्शन आपका सही है। सारे प्रश्नों को आपको अच्छे से सॉल्व करना है ताकि आपका 20 तारीख का पेपर बहुत ही अच्छा जाए। नेक्स्ट है आपका सड़क सुरक्षा नहीं केवल नारा, इस पंक्ति की दूसरी उचित पंक्ति क्या होगी। तो उस पोस्टर में आपकी एक पंक्ति लिखी हुई थी, तो उसकी आगे की आपको बताना है। तो देखिए उधर लिखी थी सड़क सुरक्षा नहीं केवल नारा, सुखी बना लो जीवन सारा। तो डी ऑप्शन आपको लिखना है। नेक्स्ट आपका दो पहिया वाहन कौन सा है। तो दो पहिया यानी कि दो पहिए हों जिसमें वह वाहन दो पहिया कहलाता है, यानी कि मोटरसाइकिल दो पहिया है, कार आपकी चार पहिया है, ट्रैक्टर भी आपका छह पहिया है और बस आपकी छह पहिया होती है। तो आपकी मोटरसाइकिल दो पहिया है। इसके बाद आप देखेंगे नेक्स्ट है आपका दिए गए पोस्टर को देखकर दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो जल है तो कल है, तो यह जो पोस्टर आपका जल पर दिया गया है, तो प्रश्न है आपका जल की तरह है जीवन के लिए कौन सी वस्तु आवश्यक है। तो जल के जैसे ही कौन सी वस्तु आवश्यक है, तो हवा, हवा नहीं होगी तो जीवन ही नहीं होगा। इसके बाद आप देखेंगे दिए गए पोस्टर के संदेश को स्पष्ट करने के लिए कौन सी पंक्ति उचित है। तो जो पोस्टर दिया गया है उसको स्पष्ट करने के लिए कौन सी पंक्ति उचित है। पहला आपका नियमित हाथ धोएं, नेक्स्ट है कल कल छल छल। नेक्स्ट संरक्षित जल सुरक्षित कल, बहता पानी प्रगति की निशानी। तो आपका सी ऑप्शन सही है, संरक्षित जल सुरक्षित कल। यदि आप संरक्षित जल आज करोगे तो कल आपका सुरक्षित रहेगा। नेक्स्ट है आपका जल को संरक्षित करने संबंधी वाक्य के लिए किस शब्द को क्रिया शब्द के रूप में प्रयोग किया जाएगा? तो संरक्षित जो शब्द है आपका उसको और क्या बोल सकते हैं? तो संरक्षित यानी कि बचाएं, बचाएं बोल सकते हैं आप। जल को संरक्षित करना, जल को बचाना बोल सकते हैं कि नहीं। नेक्स्ट आप देखेंगे लघु उत्तरीय प्रश्न। तो दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो प्रश्न आपको दिए गए हैं, उनके उत्तर लिखना है। पहला है आपका, जब रुपया प्रचलन में नहीं था तब लेन देन कैसे होता था? जब पैसे नहीं थे तब लेन देन कैसे होता था? तो जब रुपया प्रचलन में नहीं था तब वस्तु विनिमय को अपनाया जाता था। हम सामने वाले को कोई और वस्तु दे देते थे और उसके बदले में हम सामने वाले से कोई वस्तु ले लेते थे। यानी कि जब कुछ पैसे नहीं होते थे तो ऐसा किया जाता था कि आपको जो भी चीज़ चाहिए उसके बदले आप कोई और वस्तु दे देंगे और वो आपको दूसरी वस्तु दे देंगे। नेक्स्ट है आपका, वर्तमान समय में आपके पास नगद रुपया नहीं हो तो आप स्कूल बस का शुल्क किस माध्यम से चुकाएंगे? तो वर्तमान समय में यदि हमारे पास नगद रुपया नहीं हो तो हम से इंटरनेट बैंकिंग जैसे फ़ोन पे, पेटीएम आदि से चुका सकते हैं। तो देखिए आजकल हमारे पास यदि नगद पैसे नहीं होते हैं तो हम फ़ोन पे या पेटीएम कर देते हैं, फ़ोन से ही हो जाता है, तो आप वो कर सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे नेक्स्ट आपका निम्नलिखित मुहावरों का अर्थ लिखिए। पहला आपका नाक में दम करना, यानी परेशान कर देना। नेक्स्ट आपका कान पकना, तो कान पकना यानी फालतू की बातें करना। नेक्स्ट है सीधे मुंह बात ना करना, बहुत अधिक घमंड करना। कान भरना, किसी के खिलाफ भड़काना, तो कान भरना कहते हैं। इसके बाद आप देखेंगे बारहवें नंबर का प्रश्न है, शब्दकोश के अनुसार निम्नलिखित शब्दों को उचित क्रम में लिखिए। पहला आपका वाणी, जीवन, धारण, पुत्र, सफल, अधीर। ये आप लिखेंगे अधीर, जीवन, पुत्र, वाणी, धारण, सफल। इसके बाद आप देखेंगे नेक्स्ट आपका तेरहवें नंबर का प्रश्न है, दिए गए सर्वनाम के आधार पर दो दो वाक्य लिखिए। तो पहला आपका दिया गया है निजवाचक सर्वनाम। तो निजवाचक यानी होता है, निज यानी होता है अपना, यानी अपने बारे में बताना। तो आप लिखेंगे मुझे घूमना बहुत पसंद है। नेक्स्ट आपका मैंने अपने लिए घड़ी खरीदी, तो यह भी अपने बारे में बता रहे हैं। इसके बाद नेक्स्ट देखेंगे खा नंबर का है प्रश्नवाचक सर्वनाम। तो प्रश्नवाचक सर्वनाम यानी कि ऐसे वाक्य आपको बनाना है जिसमें आप किसी से प्रश्न पूछ रहे हो।
यानी कि आप पूछ रहे हो कि आपने ऐसा किया, तो पहला आपका है आपने आज खाने में क्या खाया, तो आपने क्या खाया, तो यह भी एक प्रश्न हुआ ना। नेक्स्ट है आपका क्या आप आज बाजार गए थे, तो ये यह भी एक प्रश्नवाचक शब्द वाक्य हुआ। तो इस प्रकार से आपको लिखना है।
इसके बाद देखेंगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। पहला आपका इंटरनेट विषय पर सौ शब्दों में निबंध लिखिए। तो निबंध आप कैसे लिखेंगे? इंटरनेट हम इंसानों की मूलभूत ज़रूरत बन चुका है। आज के समय में पढ़ाई से लेकर हर छोटे बड़े काम इंटरनेट के माध्यम से ही होने लगे हैं। इंटरनेट पर हम अपने किसी भी विषय से संबंधित जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही इंटरनेट से हम हमसे हज़ारों किलो किलोमीटर दूर बैठे व्यक्ति से बात कर सकते हैं। तो देखिए हज़ारों किलोमीटर, यदि आप भोपाल में रहते हैं तो आप दिल्ली के लोगों से बात कर सकते हैं या दूसरे जगह से बहुत ही दूर दूर के लोगों से बात कर सकते हैं। तो इंटरनेट के ज़रिए ही तो होता है ये सब। और आजकल परीक्षाएँ भी ऑनलाइन हो रही हैं। तो देखिए आपने सुना ही होगा परीक्षाएँ आजकल ऑनलाइन हो रही हैं। तो आपका लॉकडाउन लगा था तो आपकी परीक्षा ऑनलाइन ही होती थी ना, क्लासेस ऑनलाइन ही लगती थी, जिसमें इंटरनेट अपनी अहम भूमिका अदा कर रहा है। इस प्रकार से आपको लिख देना है निबंध। इसके बाद आप देखेंगे नेक्स्ट है आपका पंद्रहवें नंबर का प्रश्न, उचित विराम चिन्ह का उपयोग करते हुए निम्नलिखित पर पांच वाक्य लिखिए। आपका प्रिय खेल,
तो आप अपने अनुसार भी लिख सकते हैं आपका प्रिय खेल क्या है, या फिर इस अनुसार आप लिखेंगे।
मेरा प्रिय खेल क्रिकेट है।
मैं और मेरे दोस्त रविवार के दिन मैदान में क्रिकेट खेलने जाते हैं। क्रिकेट मैच देखना भी मुझे बहुत पसंद है। क्रिकेट में ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। तो आप लिखेंगे नेक्स्ट आपका व्यायाम। तो पहला है आपका व्यायाम करने से स्वास्थ्य अच्छा रहता है। प्रतिदिन व्यायाम करना एक अच्छी आदत है। व्यायाम से हमारा शरीर चुस्त बनता है। सूर्य नमस्कार बहुत ही अच्छा व्यायाम है। मैं रोज व्यायाम करता हूँ। इस प्रकार से आप लिख देंगे पांच वाक्य। तो नेक्स्ट आपका क्या बड़े भाई के विवाह अवसर पर आप अपने मौसी जी के पत्र द्वारा या मोबाइल से सूचना देकर बुलाना चाहेंगे, लिखिए क्यों। मान लीजिए आपके बड़े भाई की शादी है तो आप अपने मौसी जी को पत्र या मोबाइल द्वारा बुलाना चाहेंगे और क्यों बुलाना चाहेंगे, तो आप लिखेंगे मैं अपने बड़े भाई के विवाह पर मौसी जी को ज़रूर बुलाना चाहूँगा, क्योंकि परिवार में सभी लोग होते हैं तो अच्छा लगता है। तो आप ऐसा लिख सकते हैं, क्योंकि शादी सभी लोग आएंगे तभी तो ज़्यादा अच्छा लगेगा ना। इसके बाद आप देखेंगे किसको कौन से प्रकार का पत्र और संबोधन लिखा जाएगा। तो आप पहला है आपका माता और पिता को। तो यदि आप माता पिता को पत्र लिख रहे हैं तो वो आपका कहलाते हैं अनौपचारिक पत्र, और संबोधन आप लिखेंगे पूजनीय पिताजी या पूजनीय माताजी, ऐसा लिखेंगे ना। नेक्स्ट आपका प्रधान अध्यापक को, तो यह आपका कहलाता है औपचारिक पत्र। तो आप लिखेंगे सेवा में श्रीमान, ऐसे शुरू करते हैं। नेक्स्ट आपका जिलाधीश महोदय को, तो यह भी आपका औपचारिक पत्र कहलाता है, आप इसमें भी सेवा में श्रीमान लिखेंगे। नेक्स्ट सरपंच को, यह भी औपचारिक पत्र कहलाता है।
इसमें भी आप शुरू करेंगे तो लिखेंगे सेवा में श्रीमान सरपंच महोदय, ऐसे लिखेंगे। नेक्स्ट है आपका मित्र या भाई को, तो भाई को लिखोगे तो अनौपचारिक पत्र कहलाता है, तो आप लिखेंगे प्रिय मित्र या प्रिय भाई। और अगर आप लिखें नगर पालिका अध्यक्ष को तो यह आपका औपचारिक पत्र कहलाता है और आप शुरू में लिखेंगे प्रति नगर पालिका अध्यक्ष। इसी प्रकार से आपके सारे प्रश्न जो थे मैंने हल करवा दिए हैं और इन प्रश्नों को आपको बहुत ही अच्छे से हल कर लेना है ताकि आपका 20 तारीख का जो hindi ka paper है बहुत ही अच्छा जाए। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching. Video पसंद आई तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सारे विषयों के पेपर आपको मिल जाएं। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट video में।